Hello guys, آج हम hemi-cord data के बारे में पढ़ेंगे, जो cor data और non-cord data के बीच का link है इसके अंदर हम पढ़ेंगे balance no glossis इसको हम acrone warm और tongue warm बोल देता है tongue warm क्यों बोलते हैं, क्योंकि यह tongue shape का होता है acrone warm क्यों बोलते हैं, क्योंकि यह तिली मिठ्टी में पाया जाता है यह मिट्टीम पाया जाता है जो मिट्टीम प्रेजेंट होता है यह को यह खाता है इसकी मुमेंट होती है सीलिया की हल्प से और यह म्यूकस सिक्रीट करता रहता है और यह बिल कैसे बनाता है बिल यूशेप का बनाता है और किसकी हल्प से बनाता है प्रोबिसकस की हल्प इस इस बिल से इसे कोई खाने वाला प्रयाज है तो यह यहां से निकल जाएगा बचके इसकी बिल की लेंथ कितनी होती है 50-70 cm, ब्रैथ कितनी होती है 10-30 cm, सेक्सिस जो हैं इसके सेपरेट होते हैं, मेल और फिमेल अलग-अलग टूब्स में रहते हैं, फर्टिलाइजेशन एक् होती है, इसके पास बहुत सारी शेप साइज, यह बिल्कुल अर्थ वाम के जैसा होता है, थोड़ा सा, यह 3 cm से 2 मीटर तक लेंथ होती है, इसकी कलर वेराई करते हैं, कोई ब्राउन कल रगा, कोई ग्रीन कल रगा, कोई यलो कल रगा, और इसकी स्मेल थोड़ी सी अगर एक बार काट दे तो दोनों तरफ एकोली हाफ आएगा, सीलिया कवर होते हैं, पूरी बोड़ी पे, जिनके अल्प से मूवमेंट करता है, अब इसकी बोड़ी तीन पार्ट में डिवाइड होती है, प्रोबिसकस होता है, और अपर पार्ट होता है, और क्लब शेप हो होता है, इसकी वज़े से बोड़ी मस्कलर होता है, प्रोबिसकस में एक सिलोम प्रेजंट है, इसको हम प्रोबिसकस सिलोम बोल देते हैं, जिसके अंदर हर्ट, पैरिकार्डियम, गलमरी, रुलस, यह से पुछाता है, प्रोबिसकस के पोस्टिरियर एंड पे क्या होता है, बिलो इस नेक एक प्री ओरल कहीती प्रसेंट है जो क्या करता है वोटर और फूड अच्छी क्वालिटी मेरा की से थी का यह सुछ क्वु सी हनुछा 10 तो हमेशरी है जिन folded होता है और body को wrinkled बना देता है ट्रंक ट्रंक तीन पार्ट में डिवाइड होता है branchiogenital, hepatic reason, abdominal reason branchiogenital reason में क्या होता है सबसे पहला पार्ट, first part होता है ये trunk का और इसके अंदर gills और gonards आते हैं hepatic reason में hepatic सीख्या आते हैं और abdominal reason में ये posterior part होता है हमारे trunk का और ये NS को cover करता है और इसके टिप पे present होता है अब हम देखते हैं body wall के बारे में balanaglosis की body wall जो हती है ये बिल्कुल soft होती है cilia present होता है पूरी body पे ये तीन layers mid wide होती है सबसे उपर वाली होती है epidermis epidermis single layer होती है ये made up होती है कि इस चीज की columnar cells की columnar cells प्रेश कौन से कौन से होती है ciliated columnar cells gland cells जो ciliated columnar cells है ये तो क्या करती है cilia present beer करती है और gland cells को भी तीन टाइप के होती है goblate cells reticulate cells glandular gland cells ये दोनों तो क्या करेंगी mucus secret करेंगी और ये क्या करेंगी अब mucus layer होती है इसके नीचे ही बिल्कुल mucus fiber secret करती है जो बिल्कुल basement के एपिडर्मिस epidermis के नीचे basement basement के नीचे mucus layer होती है फिर peritonium होती है ये cilom को like cilom के उपर होती है adult के अंदर ये absent होती है embryo में ये present होती है अब हमारी इसकी blenoglices की cell wall का function क्या है इसको protect करके रखती है cilia present बेर करती है तो इसको locomotion में help करवाती है senses में help करवाती है और mechanical support प्रोवाइड कर आती है